पूरे बॉलिवुट को सद्वे में डाल दिया और ऐसे में यहाँ पर कई सारे लोगों के रियक्शन्स भी आए जिन्होंने ये तक कह दिया कि उन्होंने अभी तक भरोसा नहीं हो रहा कि शिशान सिंग राजपूत उनके बीच अब नहीं रहे जी हाँ शिशान सिंग राजपूत जो रविवार को मुंबई में अपने फ्लैट पर खुद की जान दे ली बिहार में जन्मे चौती साल के शिशान सिंग राजपूत ने बॉलिवुट में शुरुआत से काफी स्ट्रगल की थी उनके पहली कमारी थाइसो रुपी की थी जब स्टार बन गए तो चान पर ना सिर्फ लॉट खरिक लिया बलकि उसे देखने के लिए एक दूर भी भी ले गए शुशान दे एक इंटर्वी में बताया था कि श्ट्रगल की दिनों में वो छे लोगों के साथ रूम शेयर किया करते थे इस दोरान उन्हें प्ले के धाई सो रुपे मिलते थे शुशान कभी कभार फिर्मों में हीरो हीरोईन के पीछे बात और एक्स्ट्रा डांसर भी काम कर लिया करते थे मुंबई में कई साथ स्ट्रगल करने के बाद शुशान को 2008 में टीवी पर पहला ब्रेक मिला बालजी टेली फिल्म के शो किस देश में है मेरा दिल से मिला हाला कि उनके करियर को असली उडान 2009 से 2011 के बीच टीवी शो पमित रिश्टा से मिली शुशान को 2013 में पहले फिल्म का इपोचे मिली यहां से उनका करियर धीरे धीरे रफतार पकड़ने लगा कभी मुंबई के मलाग में इस टू बी एच के अपार्टमेंट में रहे शुशान ने 2015 में पाली हिल के एक पैंट हाउस खरीदा इसके लिए उन्होंने 20 करोड़ पे की कीमत चुकाई थी शुशान अपने घर के लिए लिविंग रूम को ट्रैवलिंग रूम कहते थे दरअसल घर की दिवारों पर लगी पेंटिंग से लेकर एंटिक आइटम्स तक घर का कोना-कोना नोस्टेलिजिक एन फ्यूचरिस्टिक दोनों जलक दिखाए देती थी शुशान के घर में एक बड़ा सा टेलिस्कोप है जिसे वो टाइम मशीन कहते थे उनके मताबिक इससे वो अलग-लग रहो और गलेक्सीस को खर बैठे देखते रहते थे शुशान ने एमेस्थोनी और केदादनाच जैसी हिट फिल्में भी दी है बता दे कि अमेर खान की पीके में भी उनके काम की काफी तारीफ हुई थी फिल्हार शुशान एक फिल्म के करीब 5-7 करोर रुपे के लिए चार्च करते थे फिल्मों के लावा उनकी कमाई का सर्या एड़टाइजमेंट और स्टेश शोज भी थे शुशान के कार कलेक्शन में मेस रोटी कौार्टो पोटो कीमत डेट करोर जैसी लगजरी कारे हैं इसके लावा उनके पास BMW K3 1300R बाइक भी थी 170 O BHP पावर जनरेट करने वाली इस बाइक की कीमत करीब 25 लाग रुपे है बता दे कि शुशान ने 2018 में चांद पर जमीन खरीदी थी उनका ये प्लॉट सी आफ मस्कोवी में है दिल्चस पर ये है कि उन्होंने अपने प्लॉट पर नज़र रखने के लिए एक दूरबीन भी खरीदी थी उसके पास Advanced Telescope 14 LX 00 था शुशान ने ये जमीन International Lunar Lands Registry से खरीदी थी शुशान ने 25 जून 2008 को ये प्रापट्री अपने नाम करवाई थी हाला कि इसमें भी कई International संधिया थी जिनके According इसे कानूनी तोर पर मालिकाना हक नहीं माना जा सकता क्योंकि प्रित्वी से बाहर की दुनिया पूरी मानव जाती की धरोहर है और इस पर किसी एक देश का कबजा नहीं हो सकता शुषान दैसे पहले एक्टर थे जिन्होंने चान पर जमीन खरी दी थी Next My Life से रजनी की रिपोट